हे गाइस, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज के इस वीडियो में हम तीन चीजों के ऊपर बात करने वाले हैं, जिनमें से सबसे पहले तो आता है doctor strange multiverse of madness के एचडी TV spot में मिले इस New Detail की बात, और फिर बारी आती है टॉय मर्चेंडाइज से पता चली कुछ न्यू हीरोज के बारे में जो कि कंफर्म हो गए हैं, जिनमें से एक स्पाइडरमैन भी है। अब वो टोबी का स्पाइडरमैन है या एंड्रयू का स्पाइडरमैन, इसके ऊपर तो हम उसी सेक्शन में बात करेंगे। उसके बाद बारी आती है एक नए विलन की, जिसके बारे में भी हमें टॉय के जरिए पता चला है, जो कि वांडा और कथॉन नहीं है। टाइम स्टैम्प आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इन केस आप किसी पार्ट को स्किप करना चाहो तो। TV spot के इस सीन में जो नई डिटेल हमें पता चली है वो ये है कि अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो तो डॉक्टर स्ट्रेंज की घड़ी आपको यहाँ पे दिख सकती है इस दरवाजे के ऊपर, जो कि हो सकता है कि एक डील के जैसा काम कर रहा हो, जिसमें डॉक्टर स्ट्रेंज को अपनी बेशकीमती चीज को त्यागना है ताकि वो उस मिस्टिकल जगह पर जा सके जिसे हमें ट्रेलर में दिखा दिया गया है। इससे पहले तो मुझे लग रहा था कि इस सीन में डॉक्टर स्ट्रेंज अपने आई ऑफ अगामोटो की मदद से इस दरवाजे के ऊपर जादू करते हैं ताकि वो इस मिस्टिकल दुनिया में आ सके, बट अब समझ में आया कि आई ऑफ अगामोटो के जादू के अलावा अपनी एक कीमती चीज भी कुर्बान करनी पड़ती है। एज ट्रेलर के नेक्स्ट शॉट में जब ये दरवाजा खुल जाता है तो वहां पे घड़ी नहीं रहती है। Doctor Strange multiverse of madness के इस सीन को बेहतर वे में समझने के लिए आप शज़ाम मूवी का इस सीन को कंसिडरेशन में ले सकते हैं, जहां डॉक्टर सिवाना एक नॉर्मल डोर के ऊपर सेवन साइंस को सेवन बार लिखते हैं, जिसके बाद से वो दरवाजा एक मैजिकल डोर बन जाता है, जिसको खोलते ही वो शज़ाम के खुफिया ठिकाने में पहुंच जाते हैं। उसी तरह डॉक्टर स्ट्रेंज यहाँ घड़ी बांधते हैं और फिर आई ऑफ अगामोटो से इस नॉर्मल दरवाजे को एक मैजिकल दरवाजे में बदल देते हैं, जिसके मदद से वो इस मिस्टिकल दुनिया में जाएंगे, जहां पे उन्हें शायद तक एक मैजिकल बुक मिलेगा, जिसको डॉक्टर स्ट्रेंज के पोस्टर में यहाँ दिखाया गया था। वैसे ऐसा थियोराइज किया जा रहा है कि जैसे डार्क होल्ड यहाँ पे सबसे डार्क एनर्जीज और डार्क पावर को रिप्रेजेंट करता है, तो Book Of Vishanti ये बुक हो सकता है जो कि पावर ऑफ लाइट को दर्शाता हो, जिसको लेकर शायद तक मूवी में पासम पास गेम भी खेला जाए, जैसे गॉन्टलेट को लेकर एंड गेम में खेला गया था। As Doctor Strange Multiverse of Madness के लेगो टॉय सेट में हम स्पाइडरमैन के टॉय के हाथ में कुछ बुक जैसा देखते हैं जिसको लेकर वो स्विंग कर रहा था। अब ये तो कंफर्म हो गया कि इस मूवी में स्पाइडरमैन होगा। चलिए अब जानते हैं कि ये कौन सा स्पाइडरमैन होगा, क्योंकि नो वे होम के बाद तो कोई फिक्स नहीं है, एज यहाँ पर कोई भी स्पाइडरमैन हो सकता है। इसीलिए हम तीनों पॉसिबिलिटी को मद्देनजर रखते हुए एक एक करके आते हैं, जिसकी शुरुआत हम टॉम हॉलैंड के स्पाइडरमैन से करते हैं, जिसके होने के चांसेस सबसे कम है, क्योंकि हाल फिलहाल में ही उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा था कि वो अभी स्पाइडरमैन के कैरेक्टर से थोड़ा सा ब्रेक लेना चाहते हैं, जो कि उनको मिला भी है। वहीं बात किया जाए एंड्रयू के अमेजिंग स्पाइडरमैन का, तो वो हो सकता है, एज जब वो नोवे होम में एमसीयू में आया था तो सबसे पहली चीज यही कहता है कि magics real here too, जिसका अर्थ ये हुआ कि क्या जादू यहाँ भी होता है।
Magic's real here too?
मतलब कि एंड्रयू अपने यूनिवर्स में जादू होते देखा है, तभी तो उसने ये कहा कि यहाँ भी जादू होता है। बट एंड्रयू जिस जादू के बारे में बात कर रहा था उसके बारे में तो हमें कोई आइडिया है नहीं, एज उसकी तो दो ही मूवी आई थी जिसके अंदर जादू का कोई नामो निशान नहीं था। मे बी वो मैडम वेब की मैजिक की बात कर रहा हो जिसके ऊपर सोनी वाले काम कर रहे हैं, या फिर डॉक्टर स्ट्रेंज जैसा ही कोई सॉर्सरर होगा। खैर अब आते हैं हमारे आखिरी स्पाइडरमैन एंड जिसके सबसे ज्यादा होने के चांसेस है इस मूवी के अंदर, उस स्पाइडरमैन के ऊपर जो कि है टोबी मैगवायर का स्पाइडरमैन। एज सबसे पहली बात तो स्पाइडरमैन ट्रायोलॉजी को सैम राइमी ने ही डायरेक्ट किया था और साथ ही स्पाइडरमैन 2 के अंदर डॉक्टर स्ट्रेंज का जिक्र भी था, जहां पर इस सीन के अंदर जब डॉक्टर ऑक्टोपस का नामकरण हो रहा होता है तब वहां पे डॉक्टर स्ट्रेंज सजेस्ट किया जाता है, जिस पर जेमसन कहता है कि ऑलरेडी टेकन, which implies कि शायद तक उनके दुनिया में डॉक्टर स्ट्रेंज है। अब आप बोलोगे कि दोनों ही स्पाइडरमैन ने ये कहा था कि उनके दुनिया में एवेंजर्स नहीं है, बट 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 इसका मतलब ये थोड़ी हुआ कि उनके दुनिया में इंडिविजुअली ये कैरेक्टर्स एग्जिस्ट नहीं करते हैं। मे बी डॉक्टर स्ट्रेंज उनके दुनिया में होंगे, बट एवेंजर्स कभी इसलिए फॉर्म नहीं हुआ क्योंकि उनकी दुनिया में कभी इतनी बड़ी मुसीबत आई नहीं कि अर्थ के माइटीएस्ट हीरोज को एकजुट होना पड़ा हो। सो मे बी डॉक्टर स्ट्रेंज के उस रेफरेंस को यहाँ पर यूज करके ये दिखा दिया जाए कि टोबी के दुनिया में डॉक्टर स्ट्रेंज का एक वेरिएंट है जो मिस्टिकल चीजों से डील करता है, जिसके लिए शायद तक ब्रूस कैम्बल को कास्ट कर दिया जाए, क्योंकि सैम रैमी ने ब्रूस कैम्बल को अपने तीनों स्पाइडरमैन मूवी में यूज किया हुआ है। वैसे ब्रूस कैम्बल सैम रैमी के अच्छे मित्र है तो उनका कैमियो तो इस मूवी के अंदर होगा ही। और जो लोग कंफ्यूज हो रहे हैं कि Bruce Campbell Doctor Strange play नहीं कर सकते हैं क्योंकि हम लोगों ने डॉक्टर स्ट्रेंज के वेरिएंट देखे हुए हैं जो कि डॉक्टर स्ट्रेंज के जैसे ही दिखते हैं, तो मैं आपको याद दिला दूं कि लोकी सीरीज के अंदर ये चीज कंफर्म कर दिया गया था कि जरूरी नहीं कि आपका वेरिएंट आपके जैसा ही दिखे और तो और आपके जेंडर का भी हो। खैर अब हम आगे बढ़ते हैं, लेकिन उस पर आने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर र्यूमर की माने तो टोबी मैगवायर का स्पाइडरमैन ही हमें इस मूवी के अंदर देखने को मिलेगा। इसके अलावा हमें यहाँ पर professor x का भी एक टॉय देखने को मिलता है, जिसको तो हम लोगों ने आवाज सुनकर ही समझ लिया था कि वो इस मूवी के अंदर होने वाले हैं, लेकिन जब सर पैट्रिक जी से ये पूछा गया कि क्या वो इस मूवी के अंदर हैं तो उन्होंने इसके लिए ना कहा। ठीक वैसे ही जैसे एंड्रयू गारफील्ड ने स्पाइडरमैन नो वे होम के टाइम में कहा था कि वो इस मूवी में नहीं है। अभी तो डेडपूल के एक्टर Ryan Reynolds ने भी Doctor Strange Multiverse of Madness में ना होने की बात कही है, लेकिन हमारे पास कई सारे ऐसे रिपोर्ट्स आए हैं जिसके वजह से ऐसा लगता है कि वो शायद तक इस मूवी के अंदर है। इसके अलावा हमें इस टॉय सेट में superior ironman का भी वर्जन दिखा दिया गया है, जिसके बारे में तो बच्चा बच्चा जानता है कि ये टॉम क्रूज होने वाला है। प्लस ट्रेलर के अंदर तो हम लोगों ने आयरन लीजन या फिर कहीं अल्ट्रॉन बॉट्स को तो देखा ही था, तो ये बात तो कंफर्म थी कि इस मूवी के अंदर हमें टॉम क्रूज का superior ironman देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं पुराने डॉक्टर स्ट्रेंज के टॉयज की, जिसमें हमें डिस्पेयर एंड स्लीप वॉकर देखने को मिले थे, जिसमें डिस्पेयर कॉमिक्स में फियर लॉर्ड्स के ग्रुप से बिलोंग करता है, जिसका एक मेंबर हमें शैंगची के एंड में दिखा था, जिसको ड्वेलर इन डार्कनेस का नाम दिया गया था। वहीं बात करें स्लीप वॉकर की, तो ये एक मैन थिंग का जैसा ही गार्जियन है, जहां man thing nexus of reality को बचाता है, वहीं स्लीप वॉकर फियर लॉर्ड्स को ह्यूमन से पावर लेने से रोकता है, बेस्ड ऑन जिस फियर लॉर्ड से वो डील कर रहा हो। आमतौर पे वो नाइटमेयर से डील करता है, बट शायद तक इस मूवी के अंदर वो डिस्पेयर से डील करे। तो मे बी जिस तरह ड्वेलर इन डार्कनेस वेनवू यानी कि शैंगची के डैड को मैनिपुलेट कर रहा था कि दरवाजा तोड़े ताकि वो आजाद हो सके, उसी तरह डिस्पेयर भी वांडा को यहाँ पे मैनिपुलेट कर रहा है ताकि वो दरवाजा खोले अमेरिका चैवेज की मदद से, जहां से डिस्पेयर आ सके। वैसे भी अपने बच्चों को खोने के बाद वांडा एक डिस्पेयर वाले कंडीशन में है, जहां से डिस्पेयर उसके उस डिस्पेयर वाली फीलिंग का इस्तेमाल करके एक बड़ा गेम खेल सकता है, जिसके बाद वो जब खुद आजाद हो जाएगा तो अपने बॉस को भी आजाद कर दे, जिसको आप लोग कथॉन नाम से जानते हैं। एज कथॉन बेसिकली डार्क मैजिक का अन्नदाता हुआ एंड उसी से जितने भी बुरी शक्तियां हैं अर्थ में वो सब बाहर आई हैं, तो उसको दिखाना तो मार्वल वालों का बनता ही है। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि मार्वल वाले इसको कब दिखाते हैं। मैं तो at least multiverse of madness के अंदर इसका जिक्र एक्सपेक्ट कर रहा हूं, देखते हैं वो होता है या नहीं। सो गाइज आज के लिए बस इतना ही। कैसा लगा आज का ये वीडियो और इसमें से आपको कोई भी नया बात पता चला हो या ना चला हो, हमें कमेंट सेक्शन के जरिए जरूर बताइएगा। इसके अलावा अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और पुराने हैं तो प्लीज चेक किया आपने बेल आइकन दबाया है या नहीं। अगर आपने दबा दिया है तो वेल एंड गुड, और अगर आपने नहीं दबाया है तो उसे दबा दे ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको जाए। इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है जो कि ये लोगों की मदद करे, अपना ख्याल रखे एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रट लगाकर आगे बढ़ते रहें। Thank you for watching this video, stay tuned.